जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RADIANT Army Academy के यूट्यूब चैनल पर। मैं अभिनव आपका दिल से अभिनंदन करता हूं। हम लोग gs के टॉपिक को डिस्कस कर रहे थे, जिसमें 29 तक टॉपिक को डिस्कस कर चुके हैं। अब हम लोग 30 नंबर से टॉपिक को शुरू करते हैं। चलिए, तो हमारा 30 नंबर का टॉपिक है रासायनिक सूत्र। साधारण नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है और इसका फॉर्मूला NaCl होता है। इप्सम लवण का रासायनिक सूत्र MgSO4 into seven H two O होता है। सुहागा का रासायनिक नाम बोरेक्स है और इसका formula N A two B four O seven into ten H two O होता है। खाने का सोडा या फिर बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट कहा जाता है, इसका formula N A H C O three होता है। धोने का सोडा सोडियम कार्बोनेट होता है और इसका formula N A two C O three into ten H two O होता है। कास्टिक सोडा का फॉर्मूला एन ए ओ एच होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, नीला कशिश जिसको तूतिया बोला जाता है C U S O four into five H two O. सफ़ेद कशिश उजला थोथा Z N S O four into seven H two O. हरा कशिश F E S O four into seven H two O. संगमरमर कैल्शियम कार्बोनेट और फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री। कली चूना का आ, कैल्शियम ऑक्साइड और फॉर्मूला है सी ए ओ। भखरा चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और फॉर्मूला है C A O H whole two. सिंदूर का रासायनिक नाम है मर्क्यूरिक सल्फाइड और फॉर्मूला है एच gs. सोरा का रासायनिक नाम है पोटेशियम नाइट्रेट और फॉर्मूला है के एन ओ थ्री। सोरे के अम्ल नाइट्रिक एसिड को सोरे का अम्ल कहा जाता है, फॉर्मूला एच एन ओ थ्री है। नमक का अम्ल हाइड्रोक्लोरिक एसिड को कहा जाता है, फॉर्मूला है H C L. Laughing gas nitrous oxide है एन टू ओ। आंसू का गैस, आंसू गैस क्लोरोएसिटोफिनोन और इसका फॉर्मूला होता है C C L three into C C L three N O two. Gypsum का रासायनिक नाम calcium sulphate C S O four into two H two O. शुष्क बर्फ को ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है, फॉर्मूला है सी ओ टू। फिटकरी पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट इसका रासायनिक नाम है, फॉर्मूला है K two S O four A L two S O four whole three. विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम ब्लीचिंग पाउडर और इसका फॉर्मूला है C A O C L two. Quartz का रासायनिक नाम silicon dioxide, formula S I O two. Paris of plaster का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट और formula C S O four into half H two O. अम्लराज H N O three, अच्छा इसमें थोड़ा सा गड़बड़ है, आ, आधा है ये। भारी जल D two O deuterium oxide और hypo sodium thiosulphate N A two S two O three into five H two O.
फिर मास गैस मीथेन को कहा जाता है C H four. Alcohol ethyl alcohol C two H five O H. चीनी को सुक्रोज कहा जाता है C twelve H twenty two O eleven. नौसादर अमोनियम क्लोराइड को कहा जाता है, formula N H four C L. सिरका एसिटिक एसिड को कहा जाता है, formula C H three C O O H. बिना बुझा चूना कैल्शियम ऑक्साइड को कहा जाता है, फॉर्मूला सी ए ओ। बुझा चूना चूने के पानी को कहा जाता है calcium hydroxide C A O H whole two. चूहे का जहर जिंक फॉस्फाइड को कहा जाता है। अब हमारा इकतीस नंबर टॉपिक है आविष्कार और आविष्कारक। क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक, कैलकुलेटर के आविष्कारक पास्कल, टेलीफोन के आविष्कारक मार्कोनी, टेलीविजन के आविष्कारक जे एल बेयर्ड, टेलीफोन के आविष्कारक ग्राहम बेल, टेलीस्कोप के आविष्कारक गैलीलियो, ट्रांजिस्टर के आविष्कारक विलियम साल्क, डायनेमो के आविष्कारक माइकल फैराडे, परमाणु बम के आविष्कारक ओटो हॉन, हाइड्रोजन बम के आविष्कारक एडवर्ड टेलर, रेडियो एक्टिविटी के आविष्कारक हेनरी वैक्यूरल, रेडियम के आविष्कारक मैडम क्यूरी, रेडियो के आविष्कारक मार्कोनी, भाप इंजन के आविष्कारक जेम्स वॉट, रडार के आविष्कारक टेलर और यंग, हवाई जहाज के आविष्कारक राइट ब्रदर्स, एक्सरे के आविष्कारक रॉन्टजन, हाइड्रोजन के खोजकर्ता कैवेंडिश, इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता जे जे थॉम्सन, प्रोटॉन के खोजकर्ता या आविष्कारक गोल्डस्टीन, न्यूट्रॉन के, के खोजकर्ता जेम्स चैडविक, नाभिक की खोजकर्ता रदरफोर्ड। परमाणु सिद्धांत जॉन डाल्टन दिए, आवर्त का नियम मेंडलीव दिए जो परमाणु द्रव्यमान पर आधारित था। डायनामाइट की खोज अल्फ्रेड नोबेल ने किया। सापेक्षता का सिद्धांत आइंस्टीन ने दिया। माइक्रोस्कोप की खोज जॉनसन ने किया। बेतार का तार मार्कोनी ने, जेट इंजन व्हिटल ने, एसी मोटर को निकोल टेस्ला ने बनाया, विद्युत बैटरी को वोल्टा ने बनाया, साइकिल को मैकमिलन और वोन ड्रेसो ने बनाया, डीजल इंजन को रुडोल्फ डीजल ने, डीसी मोटर को जेनेवो ग्रामे ने, गैल्वेनोमीटर को एम्पियर ने, थर्मामीटर की खोज फॉरेनहाइट ने की, मोटरसाइकिल का आविष्कार डैमलर ने किया, रिवॉल्वर का आविष्कार कोल्ट ने किया। गति का नियम न्यूटन ने दिया, रमन प्रभाव सीवी रमन ने दिया, प्रकाश विद्युत प्रभाव आइंस्टीन ने दिया, विद्युत आकर्षण का नियम कूलम्ब ने दिया, तैरने का नियम आर्किमिडीज ने या फिर उत्प्लवन का सिद्धांत भी आर्किमिडीज ने, डायोड बल्ब की खोज फ्लेमिंग ने किया। अब हमारा अगला टॉपिक है ऊर्जा के स्रोत। और नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत किसे कहा जाता है? जो सीमित मात्रा में उपलब्ध हो, इनकी पूर्ति नहीं की जा सकती है, इनका बार बार प्रयोग नहीं किया जा सकता है, मतलब जो प्रकृति में सीमित मात्रा में होगा और इसका प्रयोग बार बार नहीं किया जा सकता है, इसको नवीकरणीय ऊर्जा कहा जा कहा जाता है। जैसे कच्चा तेल, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ना नाभिकीय ऊर्जा, ये सारे खत्म हो जाएंगे, इसलिए इसे अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कहा जाता है। नवीकरणीय स्रोत जो कभी समाप्त नहीं हो सकता है, इनका बार बार प्रयोग किया जा सकता है। इसे सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, जैव भार, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। परंपरागत ऊर्जा का स्रोत कोयला, तेल, प्राकृतिक गैस, लकड़ी, चारकोल, गोबर, वनस्पति अपशिष्ट है। गैर परंपरागत पारंपरिक ऊर्जा का स्रोत है सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, हाइड्रोजन, भूतापीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, जैव ईंधन। चलिए नेक्स्ट हमारा है तैंतीस नंबर टॉपिक, रक्त ग्रहण। कौन किससे रक्त ले सकता है? ओ रक्त ब्लड ग्रुप जो है ओ से ले सकता है और ए बी, ए बी और ओ को दे सकता है, इसीलिए इसे सर्वदाता कहा जाता है। ए रक्त, ए ब्लड ग्रुप ए और ओ से ले सकता है, ए और ए बी को दे सकता है। बी ब्लड ग्रुप बी और ओ से ले सकता है, बी और ए बी को दे सकता है। ए बी, ए बी ए और ओ से ले सकता है और ए बी को दे सकता है। ये सभी से ले रहा है, इसलिए इसको सर्वग्राही कहा जाता है। चलिए हमारा चौंतीस नंबर टॉपिक है दर्पण। अवतल दर्पण का प्रयोग होता है टॉर्च में, सर्च लाइट में, गाड़ी के हेडलाइट में, हजामत में, सौर भट्टी में, डॉक्टर के द्वारा, डॉक्टर के द्वारा। उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है पश्च दृश्य में, वाहनों में, साइड मिरर में। बाहर में जो साइड मिरर होते हैं उसमें उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, जो चीज़ों को छोटा करके दिखाता है, जबकि अवतल दर्पण चीज़ों को थोड़ा बड़ा करके दिखाता है। चलिए अगला टॉपिक है हमारा चिकित्सीय पैंतीस नंबर टॉपिक, चिकित्सा विज्ञान संबंधी खोज। डायबिटीज़ की खोज बैटिंग ने किया, क्लोरोफॉर्म को हैरिसन ने खोजा, आरएनए को सबसे पहले वाटसन और अर्ग ने खोजा, डीएनए वाटसन और क्रिक ने, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने, रक्त ट्रांसफ्यूजन लैंडस्टीनर ने, इंसुलिन की खोज वैटिन और वेस्ट ने, हैजा का टीका रॉबर्ट कोच ने, मलेरिया के कीटाणु की खोज रोनाल्ड रॉस ने किया, चेचक का टीका एडवर्ड जेनर ने किया। हृदय प्रत्यारोपण एच सी बर्नार्ड ने, क्रिश्चियन बर्नार्ड ने किया, डीडीटी की खोज पॉल मुलर ने, बीसीजी के टीका को यूरिन कॉमेट ने खोजा, हाइड्रोफोबिया का इलाज लुई पाश्चर ने किया खोजा, और पोलियो के टीका की खोज जॉन साल्क ने किया, जीवाणु की खोज लुवेनहॉक ने, होम्योपैथी की खोज हनीमैन, एंटीसेप्टिक सर्जरी की खोज जोसेफ लिस्टर ने, स्टेथोस्कोप की खोज लेनिक ने, पेनिसिलिन की खोज फ्लेमिंग ने किया। उत्परिवर्तन का सिद्धांत डी ब्रिज ने दिया, कोशिका को सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने देखा, विकासवाद का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन ने दिया, विषाणु की खोज इवानोवस्की ने किया। भारत में हृदय का सफल प्रत्यारोपण पी वेणुगोपाल ने किया, कीटाणु सिद्धांत लुई पाश्चर ने दिया। अब हमारा छत्तीस नंबर टॉपिक वैज्ञानिक उदाहरण है। गाड़ी चलने पर यात्री पीछे की ओर झुकता है जड़त्व के कारण, गाड़ी रुकने पर यात्री आगे की ओर झुकता है जड़त्व के कारण। कंबल को डंडे से पीटने पर धूल अलग होता है किसके कारण? तो जड़त्व के कारण। पेड़ की शाखा को जोर से हिलाने पर फलों या पत्तियों का गिरता गिरना किसके कारण होता है? तो जड़त्व के कारण है। गोली मारने पर कांच में छेद किसके कारण होता है? तो जड़त्व के कारण है।
नाला पार करने के लिए दूर से दौड़ लगाना क्यों लगाया जाता है? तो गति जड़त्व के कारण। एक समान वेग से चलती गाड़ी में ऊपर गेंद उछालने पर गेंद वापस हाथ में लौटना, जब हम चलती गाड़ी में गेंद को या किसी सामान को ऊपर की ओर फेंकते हैं तो वो वापस हाथ में ही आता है, किस कारण? गति के जड़त्व के कारण। उपग्रह का ग्रहों के चारों ओर परिक्रमण, सारे उपग्रह और सभी ग्रह के चारों ओर घूमते हैं अभिकेंद्रीय बल के कारण। इलेक्ट्रॉन का नाभिक के चारों ओर घूमना अभिकेंद्रीय बल। साइकिल या गाड़ी का मोड़ की तरफ झुकना अभिकेंद्रीय बल के कारण। मौत के कुएं में गाड़ी का चलना अभिकेंद्रीय बल का उदाहरण है। फिर डोरी से बंधे पिंड की ओर घुमाने पर डोरी में तनाव, यहाँ अभिकेंद्रीय नहीं अपकेंद्रीय बल होगा, क्योंकि जब केंद्र से बाहर की ओर फोर्स लगता है तो अपकेंद्रीय, और केंद्र से अंदर की ओर अगर फोर्स लगता है तो वो अभिकेंद्रीय बल होता है। तो जब हम किसी डोरी को घुमाते हैं तो वो बाहर की तरफ फोर्स लगता है, इसलिए वो अपकेंद्रीय होगा, ना कि अभिकेंद्रीय होगा। दूध से मक्खन निकालने की जो मशीन होती है अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है। वॉशिंग मशीन अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर काम करता है। आगे सैंतीस नंबर टॉपिक है हमारा अंग को जोड़ने वाले ऊतक। अस्थि को अस्थि से जोड़ता है लिगामेंट या फिर अस्थि बंधन। मांसपेशी को अस्थि से जोड़ता है टेंडन या फिर कंडरा। मांसपेशी को मांसपेशी से जोड़ता है संपट। आगे अड़तीस नंबर हमारा टॉपिक है वैज्ञानिक उपकरण। विद्युत ऊर्जा का संग्रह कौन करता है? एक्यूमुलेटर। वायु एवं गैस का भार तथा घनत्व मापने में किसका प्रयोग किया जाता है? एरोमीटर। विमान की ऊंचाई मापने में अल्टीमीटर। विद्युत धारा को मापने में आमीटर का प्रयोग किया जाता है। हवा की शक्ति तथा गति मापने में किसका प्रयोग? एनीमोमीटर। ध्वनि की तीव्रता मापने में किसका प्रयोग? ऑडियोमीटर का। सुनने में सहायता प्रदान करता है ऑडियो फोन। वायुमंडलीय दाब मापने में किसका प्रयोग? बैरोमीटर। वायुमंडलीय दाब में परिवर्तन मापने के लिए बैरोग्राफ का। दूर की वस्तु देखने में किसका प्रयोग होता है? बाइनोक्यूलर और दूरबीन का प्रयोग। बेलनाकार वस्तु का व्यास और मोटाई मापने में किसका प्रयोग होता है? कैलिपर्स का। उष्मा की मात्रा मापने में किसका प्रयोग होता है? कैलोरीमीटर का। पेट्रोल तथा हवा का मिश्रण बनाने में किसका प्रयोग होता है? कार्बोरेटर का प्रयोग होता है। हृदय की गति मापने में किसका प्रयोग होता है? कार्डियोग्राम का। जलयान में समय का पता लगाने में क्रोनोमीटर का प्रयोग होता है। बात को रिकॉर्ड करने में किसका प्रयोग होता है? डिक्टाफोन का। नमन कोण मापने में किसका प्रयोग? नमन मापी का। इंजन द्वारा उत्पन्न शक्ति को मापने में किसका प्रयोग? डायनेमोमीटर का। चित्र को पर्दे पर दिखाने में किसका प्रयोग होता है? एपिडास्कोप का। समुद्र की गहराई मापने में किसका प्रयोग होता है? फैदोमीटर का। रेडियो एक्टिव स्रोत की गणना करने में किसका प्रयोग होता है? गाइगर मुलर काउंटर का। पानी की सतह पर तेल की उपस्थिति जानने में किसका प्रयोग होता है? ग्रेवोमीटर का। घूमती वस्तु की गति मापने में किसका प्रयोग होता है? गायरोस्कोप का। आपेक्षिक घनत्व मापने में किसका प्रयोग? हाइड्रोमीटर का। पानी के अंदर ध्वनि तरंग की गणना करने में किसका प्रयोग होता है? हाइड्रोफोन का। वायुमंडलीय आर्द्रता मापने में किसका प्रयोग होता है? तो हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, हाइग्रोमीटर का। वायुमंडलीय आर्द्रता हाइग्रोमीटर हो जाता है, हाइग्रोमीटर ना कि हाइड्रोमीटर।
ऊंचे भवन पर लगाया जाता है इसका, जिससे बिजली का कोई प्रभाव नहीं होता। लाइटिंग कंडक्टर तड़ित चालक का प्रयोग किया जाता है, जिसकी वजह से भवन के ऊपर बिजली नहीं गिरती है। ध्वनि को दूर तक पहुंचाने में मेगाफोन का प्रयोग होता है। मेरा फोन लिखा गया है, मेगाफोन का प्रयोग किया जाता है, मेगाफोन का प्रयोग होता है ध्वनि को दूर तक पहुंचाने में। गैस का दाब मापने में किसका प्रयोग? मैनोमीटर का। मिलीमीटर के हजारवें भाग को ज्ञात करने में किसका प्रयोग? माइक्रोमीटर का। छोटे वस्तुओं को बड़ा करके देखने में किसका प्रयोग? माइक्रोस्कोप का। गाड़ी द्वारा चली दूरी को मापने में किसका प्रयोग? ओडोमीटर का। पानी के अंदर देखने में किसका प्रयोग होता है? पेरिस्कोप का। दूर स्थित वस्तु का ताप मापने में किसका प्रयोग? पायरोमीटर का। कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने वाला यंत्र कौन सा है? तो साइटोट्रोन है। वायुयान की स्थिति का पता लगाने में किसका प्रयोग? रडार का। वर्षा मापने वाला यंत्र कौन सा है? Rain gauge. विकिरण मापने वाला यंत्र कौन सा है? रेडियोमीटर। भूकंप का पता लगाने वाला यंत्र सिस्मोग्राफ। भूकंप की तीव्रता मापने में किसका प्रयोग होता है? रिएक्टर स्केल का प्रयोग होता है। मीनार की ऊंचाई मापने में किसका प्रयोग? सेक्सटेंट का प्रयोग। गति प्रदर्शित करने वाला उपकरण कौन सा है जिससे गति मापा जाता है? स्पीडोमीटर। द्रव की श्यानता मापने में किसका प्रयोग? विस्कोमीटर। गोलीय तल की वक्रता त्रिज्या मापने में किसका प्रयोग होता है? स्पायरोमीटर का। समाचार प्राप्त करने वाला उपकरण कौन सा है? टेलीप्रिंटर। दूर की वस्तु देखने में प्रयोग किया जाता है किसका? टेले, टेलेक्स का। वस्तु का ताप समान बनाए रखने में थर्मोस्टेट का प्रयोग किया जाता है। सूर्य किरण की तीव्रता मापने में एक्टियोमीटर का प्रयोग किया जाता है। वायु यान तथा नाव की गति मापने में टैकोमीटर का प्रयोग किया जाता है। चलिए हमारा उनचालीस नंबर टॉपिक है प्रमुख ग्रंथियां। बहिस्रावी ग्रंथि का उदाहरण है श्वेत ग्रंथि, दुग्ध ग्रंथि, सीबेसियस ग्रंथि और लार ग्रंथि। ये सारे बहिस्रावी ग्रंथि हैं। अंतःस्रावी ग्रंथि में पीयूष ग्रंथि, अवटु ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि आते हैं। मिश्रित ग्रंथि अग्नाशय को कहा जाता है जो एंजाइम और हार्मोन, हार्मोन दोनों का स्राव करता है। बौनापन होने का कारण क्या है? सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन की कमी के कारण। शरीर में जल एवं लवण का संतुलन बनाए रखता है anti diuretic hormone, ADH hormone. जन्म के बाद दूध का सक्रिय स्रवण किस हार्मोन के कारण होता है? ऑक्सीटोसिन के हार्मोन के कारण। नर हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को कहा जाता है, मादा हार्मोन एस्ट्रोजन को कहा जाता है। चलिए चालीस नंबर टॉपिक हमारा है प्राणी जगत। प्रोटोजोआ का उदाहरण है अमीबा, एंट अमीबा और पैरामीशियम प्रोटोजोआ का उदाहरण है। ट्रिपेनोसोमा का उदाहरण है युगलिना और प्लाज्मोडियम। पॉरीफेरा का उदाहरण है साइकस और स्पॉन्जिला। सिलेंट्रेटा का उदाहरण है हाइड्रा और जेलीफिश। स्केलमेंथीज का उदाहरण है गोल कृमि और फाइलेरिया कृमि। केचुआ एनालिडा समूह का, एनालिडा में केचुआ आ जाता है। ऑर्थोपोडा में, आर्थ्रोपोडा जो जलवायु स्थल पर रहते हैं, मक्खी, तिलचट्टा, मच्छर, मकड़ी, तितली, टिड्ढा, बिच्छू।
ये सारे ऑर्थोपोडा में आते हैं। मोलास्का में ऑक्टोपस और सीपिया आते हैं। मछली में रोहू, समुद्री घोड़ा और साथ ही साथ जो हम लोग ताज़े ताज़े जल का जो मछली होता है रोहू, कतला, बहुत सारे। एकाइनोडर्मेटा में स्टारफिश आते हैं। उभयचर जिनको एम्फीबियन भी कहा जाता है, इसमें मेढक आते हैं। नेक्स्ट हमारा है सरीसृप में जो रेंग कर चलते हैं, कछुआ, छिपकली, सांप, मगरमच्छ और घड़ियाल। एवीज पक्षी, एवीज पक्षी होते हैं, कबूतर, मोर, शुतुरमुर्ग, उल्लू। अंडा देने वाले स्तनधारी है डकबिल्ड, चींटीखोर या फिर प्लेटिपस कहा जाता है। अपरिपक्व बच्चों को जन्म देने वाला स्तनधारी कौन सा है? कंगारू। विकसित बच्चों को जन्म देने वाला स्तनधारी कौन सा है? मनुष्य, व्हेल और हाथी, और भी कई सारे हैं। कशेरुकी जंतु किसको कहते हैं? इसमें रीढ़ की हड्डी होती है, जैसे मछली, सांप, स्तनधारी जीव और पक्षी। और कशेरुकी जीव जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती, जैसे कीट, केकड़ा, घींगा, ऑक्टोपस और स्टारफिश। अब हमारा कुछ प्रमुख घटक हैं, जैसे हीटर में नाइक्रोम का प्रयोग, फिलामेंट में टंगस्टन का प्रयोग, हीमोग्लोबिन में लोहा का प्रयोग, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम का प्रयोग होता है, सोलर सेल में सिलिकॉन का प्रयोग, मतदान स्याही में सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग होता है, लाल दवा में पोटेशियम परमैंगनेट का, दाग छुड़ाने में ऑक्जेलिक अम्ल का, भोजन पाचन में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का जो हमारे पेट में पाया जाता है, दर्पण में सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग होता है, फोटोग्राफी में सिल्वर ब्रोमाइड का, बारूद में पोटेशियम नाइट्रेट का प्रयोग होता है। उर्वरक में पोटेशियम सल्फेट का, लेड पेंसिल में जो पेंसिल होता है इसमें ग्रेफाइट का प्रयोग होता है जो विद्युत का सुचालक होता है, एकमात्र अधातु है जो विद्युत का सुचालक है। गैसोहॉल पेट्रोल और इथेनॉल का मिश्रण होता है। कोल गैस में हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होता है। खाद्य पदार्थ के संरक्षण में बेंजोइक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। संगमरमर में कैल्शियम रहता है। प्राकृतिक गैस में मुख्य रूप से मीथेन होता है। शीतल पेय पदार्थ में जो भी कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं उसमें कार्बन डाइऑक्साइड होता है। हीरा में कार्बन होते हैं, रेत में सिलिकॉन, गोबर गैस में मीथेन और सीएनजी में मीथेन और इथेन दोनों होता है। एलपीजी में ब्यूटेन और प्रोपेन होता है, मुख्य रूप से ब्यूटेन होता है। विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। अब हमारा टॉपिक है बयालीस नंबर उत्कृष्ट गैस। उत्कृष्ट गैस जिसको अक्रिय गैस क्या कहा जाता है या फिर शून्य वर्ग के तत्व कहा जाता है। इसमें helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन है। अब हमारा तैंतालीस नंबर टॉपिक किरण है। सबसे अधिक ऊर्जा वाला किरण अल्फा किरण, सबसे कम ऊर्जा वाला किरण गामा किरण, सबसे अधिक भेदन क्षमता वाला किरण गामा किरण, सबसे कम भेदन क्षमता वाला किरण अल्फा किरण, सबसे भारी किरण अल्फा किरण होता है। अब है गलनांक और हिमांक, चौवालीस नंबर टॉपिक। टंगस्टन का गल, गलनांक चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है जो सबसे अधिक है। पारा का हिमांक माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस जो सबसे कम है। सीसा का गलनांक तीन सौ अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस, सोना का गलनांक एक हज़ार तिरसठ डिग्री सेल्सियस, तांबा का गलनांक एक हज़ार चौरासी डिग्री सेल्सियस। इसमें कुछ आगे पीछे रहते हैं, एग्जैक्ट किसी भी कहीं किसी भी बुक में या कहीं भी थोड़ा बहुत आगे पीछे रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा पैंतालीस नंबर टॉपिक है जंतु जगत। स्तनधारी में रक्त का सर्वाधिक तापमान किस जानवर का होता है? बकरी का। सबसे बड़ा स्तनधारी है व्हेल। सबसे छोटा स्तनधारी है छुछुंदर। अंडा देने वाला स्तनधारी एकिडना, जो पीछे भी हम लोग देखे थे एकिडना, डकबिल्ड या फिर चींटी खोर। सबसे छोटा पक्षी है हमिंग बर्ड, जो पीछे की ओर उड़ती है, इसको हिंदी में गुंजन पक्षी भी कहा जाता है। सबसे बड़ा पक्षी है शुतुरमुर्ग, जो उड़ नहीं पाता है, और सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग का ही होता है। सबसे तेज दौड़ने वाला <coughs> सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी शुतुरमुर्ग है। न उड़ने वाला पक्षी कीवी और एमू है, जो स्विट्जरलैंड में पाया जाता है। सांप के विष की प्रकृति होती है अम्लीय। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है कोबरा, किंग कोबरा। सरीसृप का विकास कब हुआ? मेसोजोइक युग में। डायनासोर वर्ग के जंतु किस युग के थे? तो मेसोजोइक युग के। उल्टा उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? तो हमिंग बर्ड या फिर गुंजन पक्षी। चलिए हमारा छियालीस नंबर टॉपिक है विज्ञान की शाखा। सिक्कों का अध्ययन न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है। ध्वनि विज्ञान का अध्ययन एकॉस्टिक्स कहलाता है। कीट विज्ञान का अध्ययन एंटोमोलॉजी। पक्षी विज्ञान का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी। रेशम उत्पादन सेरिकल्चर कहलाता है। मधुमक्खी पालन एपीकल्चर कहलाता है। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी। मानव का अध्ययन एंथ्रोपोलॉजी। जीवाणु का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी। त्वचा का अध्ययन डर्मेटोलॉजी। स्वप्नों का अध्ययन ओनिरोलॉजी। वंशानुगत गुण का अध्ययन जेनेटिक्स कहलाता है। मस्तिष्क रोग का अध्ययन न्यूरोलॉजी। गुर्दा का अध्ययन नेफ्रोलॉजी। फलों का अध्ययन पोमोलॉजी। विषाणु का अध्ययन वायरोलॉजी। मत्स्य पालन पीसी कल्चर कहलाता है। हृदय रोग का अध्ययन कार्डियोलॉजी। खोपड़ी का अध्ययन फ्रेनोलॉजी। संख्या का अध्ययन न्यूमेरोलॉजी। उत्तक का अध्ययन हिस्टोलॉजी। अंगूर का अध्ययन विटीकल्चर। केचुआ पालन वर्मी कल्चर। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी। कोशिका का अध्ययन साइटोलॉजी। पुष्पों का अध्ययन एंथोलॉजी। मृदा का अध्ययन पीडोलॉजी। रेशम कीट का पालन सेरीकल्चर। फल फूल सब्जी का उत्पादन हॉर्टिकल्चर। सौंदर्य का अध्ययन कैलोलॉजी। नाक कान गले का अध्ययन राइनोलॉजी। मकड़ियों का अध्ययन एरेक्नोलॉजी। चींटियों का अध्ययन मिर्मिकोलॉजी। सर्पों का अध्ययन ऑफियोलॉजी। रोगों का अध्ययन पैथोलॉजी। सरीसृप का अध्ययन हर्पेटोलॉजी। अब कुछ भौतिक घटना का कारण है सैंतालीस नंबर टॉपिक। चमगादड़ रात में उड़ता है किस कारण? प्रतिध्वनि के कारण। अल्ट्रासोनोग्राफी का काम क्या है? प्रतिध्व अल्ट्रासोनोग्राफी काम करता है किस कारण? प्रतिध्वनि के कारण। बड़े भवन या सिनेमा हॉल में ध्वनि परावर्तन का प्रयोग किया जाता है, प्रतिध्वनि न सुनाई पड़े इसलिए। ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूर तक जाता है ध्वनि के अपवर्तन के कारण। रेडियो का स्टेशन बदलना है किसका उदाहरण है? अनुनाद का उदाहरण है। सैनिक पर पुल पर सैनिक एक साथ चलने पर पुल पर सैनिक का एक साथ चलने पर पुल का टूटना किसका उदाहरण है? अनुनाद का। सिनेमा हॉल में दीवार खुरखुरी बनाई जाती है अनुरणन अनुरणन रोकने के लिए। ध्वनि का एक कमरे से दूसरे कमरे में जाना किसका उदाहरण है? विवर्तन का उदाहरण है। ध्वनि की आवृत्ति का कम या ज़्यादा होना किसका उदाहरण है? डॉपलर प्रभाव का। आकाश में आकाश का रंग काला दिखना सूर्य के पकिरण नहीं होने के कारण है। तारों का टिमटिमाना प्रकाश के अपवर्तन का उदाहरण है। पानी से भरे बर्तन में सिक्का या मछली का ऊपर उठा हुआ प्रतीत उदाहरण है अपवर्तन के।
सूर्योदय से पहले और बाद सूर्य का, सूर्योदय से पहले सूर्य का दिखना अपवर्तन का उदाहरण है। पानी में डूबी हुई छड़ी का टेढ़ा दिखना भी अपवर्तन का उदाहरण है। हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। दृष्टिभ्रम या मृग मारीचिका पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। श्रव्य ध्वनि तरंग की सीमा 20 एच जेड से 20,000 एच जेड तक होता है, जो मनुष्य द्वारा सुनाई पड़ता है। अवश्रव्य ध्वनि तरंग की सीमा बीस, बीस एच जेड से नीचे होता है, हाथी और व्हेल द्वारा सुनाई पड़ता है। पराश्रव्य ध्वनि तरंग की सीमा बीस हजार एच जेड से ऊपर या बीस के एच जेड से ऊपर होता है, कुत्ता और चमगादड़ द्वारा सुनी, सुनी जाती है। आवाज़ का पतला या मोटा होना किसका उदाहरण है? तार, किसके कारण होता है? तारित्व, तारत्व, पिच के कारण होता है। पिच अधिक होगा तो आवाज़ पतला होगा। कान में ध्वनि तेज या धीमी सुनाई पड़ना किसका उदाहरण है? प्रबलता का उदाहरण है। मेगाफोन, हॉर्न, स्टेथोस्कोप किसके कारण काम करता है? ध्वनि के परावर्तन पे काम करता है। शरीर में ट्यूमर का पता लगाने के लिए किसका प्रयोग होता है? पराश्रव्य तरंग का। गठिया के उपचार में किसका प्रयोग होता है? पराश्रव्य तरंग का। दूध के अंदर जीवाणुओं को नष्ट करने में किसका प्रयोग होता है? पराश्रव्य तरंग का। रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक और उल्टा। वायुयान घड़ी के पुर्जे की सफाई में किसका प्रयोग होता है? पराश्रव्य तरंग का। समुद्र की गहराई मापने में किसका प्रयोग होता है? सोनार और पराश्रव्य तरंग का प्रयोग होता है। ध्वनि का तरंग दैर्ध्य होता है उनचालीस सौ एंगस्ट्रम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रम। प्रतिबिंब सीधा वस्तु के बराबर बनता है समतल दर्पण में। प्रतिबिंब सीधा और बड़ा बनता है अवतल दर्पण में। प्रतिबिंब सीधा और छोटा बनता है उत्तल दर्पण में। प्रकाश का सातों रंगों में विभाजन होना क्या कहलाता है? वर्ण विक्षेपण। प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है बैंगनी में। प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है लाल रंग में। अपवर्तनांक सबसे कम होता है लाल का, अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है बैंगनी का। प्रकाश का वेग सबसे कम होगा बैंगनी में, प्रकाश का वेग सबसे अधिक होगा लाल रंग में। सबसे अधिक विचलन होता है बैंगनी रंग का, सबसे कम विचलन होता है लाल रंग का। प्रकीर्णन सबसे अधिक होगा बैंगनी रंग का। इंद्रधनुष के बनने का कारण है अपवर्तन और पूर्णांतिक परावर्तन। कान पर ध्वनि का प्रभाव एक बटे दस सेकेंड तक करता है। प्रतिध्वनि सुनने की न्यूनतम दूरी सत्रह मीटर है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। आगे का टॉपिक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।